जै मातादी फ्रेंद्स वलकम बैक टुचियों विकाजी वाल इन वन कैसी है मेरी यूटी फैमली आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड आज की वीडियो में आपको टोटर फाइब से दिखाने वाले थी बट अभी फोर दिखा रही हूं जिनको मैंने पिक किया है फिलिप कार्ट से और फोर क्यों दिखा रही हूं विकाज यह जो गाउन आप देख रहे हो ना इसकी रिक्वेस्ट मेरी सब्सक्राइबर ने मुझे कापी टाइम पहले की थी मैंने और भी प्लेस कर दे थी बट आपको पता ही है कि ऑनलाइन शॉपिंग में होता है सम्टाइम तो आपको बह पारिस में मिलासर रहते हैं यह जुक्ष अपको कि में ऐसा होता है कि म 08g की जिसी तरहे होता स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप से रुक्वेस्ट अगर चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके में यूट्व फामिली का इससा बन जाए है जिन लोगों सब्सक्राइब क्या हुआ है उनका दिल से थैंक्यू और जो घं सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करेंगे वीडियो के टाइटल पर क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शिन बॉक्स ओपन हो जाएगा राइट फ्रेंड इस फर्स कूरती फ्रम दिस हॉल और स्टार्टिंग मैं आपको बता दूँं ऑनेस्टी फ्रेंड जैसी पिक म आपको लाइट फाइपन जो तरह का वर्क मिल जाता है त्रीफोस मिल जाती है अगें इस तरह से पाइपन वाला मत मिल जाता है और पूरी ही कुर्ती पर जो प्रिंट आप देख रहे हैं जो कि बहुत ही जादा कोपसुरत है एसी लांध की में बात करूँ तो मेरी हाइट मेरा साइज स्मॉल है बट यह मुझे हलकी सी लोज ती इसमें आपको स्मॉल से लेके डवल एक्सल तक सारे ही साइज मिल जाएंगे और आपको बैक से दिखा दो सेम पैटर्न आपको बैक से भी मिल रहा है और लैंध बहुत ही ज्याद अच्छी बाकिया प्राइन पर प्रेंड नेक्स्ट आपको दिखाने वाली हुमें यह सैमी स्टिच एरन गाउन जिसके लिए मेरी सस्काइबर ने मुझे बोला था जो कि पिक में बहुत जादा सुनर दिख रही थी हैं आई दिंग कैमरे पे भी बहुत अच्छी दिख रही है बट एक्च्छल में यह उत आपको इस तरह से यह लेस मिल जाती है फ्लेयर की में बात करूं तो इसका ओक्योक्य वाला फ्लेयर रेना बहुत जादा है ना बहुत कम है और आप देख सकते हैं यह सैमी स्टिच गाउन है जो कि आपको साइट से स्टिच मिल रही है जस्ट आपने ही हाँ पर इसका जो न वाली लेंद्थ है अकॉर्डिंग टुप्राइज हम बात करें तो यह ठीक भी है बट मैं थोड़ी सी से डिसपॉइंट हूँ बिकस मुझे इसका जो फैब्रिक है न वह बहुत ज्यादा पसंद नहीं आया विकस जैसा वहाँ पर दिखा रखा था यह बिल्कुल भी वैसा नहीं है थोड़ा देखने के पाद आसा लगा रहा है कि इसकी कॉलिटी थोड़ी सी चीप है बट अकॉर्डिंट टूप्राइज हम देखें तो ठीक है बट मेरी तब से रेकेमेंडेट नहीं है क्योंकि मुझे यह बहुत ज्यादा पसंद नहीं आई डुपट्टा काफी अच्छा है बट गाउन मुझे पसंद नहीं आई फ्रेंड नेक्स आपको दिखाने वाली हमें यह बीटिफुल कुरती ऑनेस्टी राट को यह बहुत जादा है दिखो आप इस तरह से कैमरे पे भी नहीं आ रहा है बहुत अच्छा फ्लियर है एंड ऑनेस्टि बहुत सुंदर कुरती जैसी पिक में आपको दिख रही है न एंड कम्रे पे जैसी दिख रही है आपको एज़टिस मिलने वाली है प्रिंट आ अभी के प्राइज आपको स्किन पे मिल जाएंगे फ्रेंड नेक्स आपको दिखाने वाली हूं में यह बीटिफुल कुर्ती जैसे कि आपने मोस्ट आप देखा है कि पिक में कुछ इसी तरह के शायन देखती है बट एक्चुल में आपको जो रिसीव होती है वह मुझे वही फैबरिक मुला है इसकी फैबरिक के मैं बात करूं तो यह पॉली चंदेरी है जो की बहुत ही रिस क्वालिटी का है और वर्क आप देख सकते हैं पास से कितने फाइन तरीकी से किया गया है कुर्ती भी जो है वह थोड़ी डिफ्रेंट पैटन में है आपको फ्रेंड से यह तुड़ेस वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना शेर कर देना मेरी लिए कोई कोश्चेन है कोई सजीचन है तो डैफिनी कॉमेंट करके जरूर बताये करो I will see you soon my next video be positive be happy love you all